Good morning student. Previous video class में हमने सृजन पाठ्यपुस्तक का काव्यखंड का थर्ड चैप्टर की क्वेश्चन आंसर कंप्लीट किए थे। आज हम चैप्टर नंबर फोर बिहारी सतसई के कुछ पद स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बिहारी जी का जीवन परिचय रीड करते हैं। जीवन परिचय देखिए बिहारी जी का। बिहारी जी का जन्म पंद्रह सौ पचानवे ईस्वी में ग्वालियर के बसवा गोविंदपुर में कवि केशव राय के यहाँ हुआ। वे जाति के माथुर चौबे चतुर्वेदी थे। जब बिहारी आठ वर्ष के थे, तब इनके पिता इन्हें ओरछा बुंदेलखंड ले आए तथा इनका बचपन बुंदेलखंड में बीता। युवा अवस्था ससुराल मथुरा में व्यतीत हुई, जैसे निम्न दोहे से प्रकट है। जन्म ग्वालियर जानिए, खंड बुंदेले बाल, तरुणाई आई सुधर मथुरा बसी ससुराल। इनके गुरु नरहरिदास थे। इन्होंने संस्कृत, ज्योतिष, नीतिशास्त्र आदि का अच्छा ज्ञान प्राप्त किया तथा दिल्ली के शहजादे खुर्रम शाहजहाँ से आगरा में मिलना हुआ। इनके काव्य प्रतिभा से प्रसन्न होकर शाहजहाँ ने इन्हें दिल्ली ले गए। वहीं शाही दरबार में उन्हें प्रतिष्ठा मिली। वहीं पर आमेर के राजा मिर्जा जयसिंह ने इनकी वार्षिक वृत्ति बाँध दी थी। अपनी वृत्ति लेने के लिए कवि बिहारी आमेर जयपुर पहुँचे। वहाँ पता लगा कि मिर्जा राजा जयसिंह अपनी नवोढ़ा रानी के प्रेम में इतने डूबे रहते थे कि महल से बाहर नहीं निकलते थे और राजकाज की ओर ध्यान नहीं देते थे। मंत्री आदि लोग इससे बड़े चिंतित थे, किंतु राजा से कुछ कहने की शक्ति किसी में न थी। बिहारी ने नई रानी के मोहपाश से राजा को मुक्त करने के लिए एक दोहे की रचना कर राजा के पास दोहा पहुंचाया। राजा के पास दो, दोहा पहुंचाया, नहीं पराग नहीं मधुर मधु नहीं विकास यही काल, अली कली ही सो बीदियो आगे कौन हवाल। इस अन्योक्ति ने राजा पर मंत्र जैसा कार्य किया। वे रानी के प्रेम पास से मुक्त होकर पुनः अपना राजकाज संभालने लगे। वे बिहारी की काव्य कुशलता से इतने प्रभावित हुए कि उन्होंने बिहारी से और भी दोहे रचने के लिए कहा और प्रति दोहे पर एक स्वर्ण मुद्रा देने का वचन दिया तथा उन्हें एक जागीर दे दी गई। बिहारी आमेर नरेश के दरबार में रहकर काव्य रचना करने लगे। वहाँ उन्हें पर्याप्त धन और यश मिला।
बिहारी जी की मृत्यु देखिए, कवि बिहारी की पत्नी की मृत्यु के बाद वे बहुत दुखी हुए। लगभग एक वर्ष बाद सोलह ईस्वी में आमेर जयपुर में इनका निधन हुआ। आगे इनकी रचनाएँ देखिए बिहारी जी की। बिहारी की एकमात्र रचना सतसई, सप्तशती अर्थात सात सौ है। इसमें सात सौ तेरह दोहे हैं। सतसई में ब्रज भाषा का प्रयोग किया है। कवि ने भक्ति, नीति, श्रृंगार, प्रकृति चित्रण, ज्योतिष एवं बहुआयामी ज्ञान पर आधारित दोहों की रचना कर अक्षय कीर्ति अर्जित की। वे निम्बार्क संप्रदाय में दीक्षित हुए तथा राधा कृष्ण की भक्ति की। उनकी अलंकारिकता, कल्पना की समार शक्ति का विलक्षण समावेश है उनके काव्य में। इसलिए उनकी समार शक्ति के कारण ही कहा गया है, सतसैया के दोहरे जो ना वक के तीर, देखन में छोटे लगे घाव करे गंभीर। बिहारी रीतिकाल के सर्वाधिक अभिव्यक्ति सक्षम कवि माने जाते हैं। इसलिए उनके संबंध में कहा गया है कि उन्होंने गागर में सागर भरा। बिहारी ने अपनी सतसई में छोटे से छंद में जिस ढंग से विशिष्ट और गंभीर प्रसंगों को पिरोकर उनमें तदनुरूप भावों को भरने की कोशिश की है, वह पूरे रीतिकाल में बेजोड़ है। इससे बिहारी की भाव व्यंजना और भाषा सामर्थ्य का पता चलता है। यह होता है बिहारी जी का जीवन परिचय कंप्लीट। आगे हम बिहारी जी के दोहों को स्टार्ट करते हैं। देखिए फर्स्ट दोहा देखिए, मेरी भव बाधा हरो, राधा नागरी सोई, जातन की छाई परे श्याम हरित दुति होए। मेरी यानी कि मेरी यानी कि स्वयं की, भव, भव का अर्थ होता है सांसारिक, बाधा यानी कि कष्ट, हरो यानी कि दूर करना, राधा यहाँ पे राधा जो है राधा जी के लिए आया है, नागरी यानी कि चतुर, नागर यानी चतुर होता है, नागरी हो गया चतुर स्त्री, सोई यानी कि वही, जा, जा का अर्थ होता है जिनके, तन यानी कि स्वरूप की छाई यानी कि परछाई या छाया झलक जिसे बोलते हैं। श्याम श्री कृष्ण के लिए आया है और श्याम एक काला रंग भी होता है, हरित यानी कि प्रसन्न।
आगे देखिए अब इसका अर्थ। प्रस्तुत दोहा बिहारी सतसई से लिया गया है। इसमें कवि ग्रंथ रचना के प्रारंभ में मंगलाचरण के रूप में प्रार्थना करते हुए राधा जी के स्वरूप का वर्णन किया है। मेरी भवबाधा हरो राधा नागरी सोई। कवि कहते हैं, कवि बिहारी राधा जी से प्रार्थना करते हुए कहते हैं कि हे हे चतुर राधा जी, आप सांसारिक कष्टों का निवारण करें। कि हे चतुर राधा जी, आप मेरे सारे सांसारिक जो भी कष्ट है उनको आप दूर कीजिए। भवबाधा, भवबाधा का अर्थ होता है सांसारिक कष्ट, कि आप मेरे जीवन में जितने भी सांसारिक कष्ट हैं उनको दूर कीजिए। नेक्स्ट लाइन देखिए, जा तन की छाई परे श्याम हरित द्युति होए, यानी कि जिस शरीर का प्रतिबिंब पड़ने से, अर्थात जिसकी शरीर की छाया पड़ने से भगवान श्री कृष्ण के शरीर श्री कृष्ण प्रसन्न हो जाते हैं। इसका अर्थ है ना अलग अलग निकलेगा। तो फर्स्ट देखिए, देखो, जा तन की छाई परे श्याम हरित द्युति होए, कि जिसके सौंदर्य या स्वरूप की छाया पड़ने से या झलक पड़ने से श्याम यानी कि श्री कृष्ण हरित यानी कि प्रसन्न हो जाते हैं। एक अर्थ तो ये हो गया कि जिसके तन की छाया पड़ने से ही श्री कृष्ण जो है प्रसन्न हो जाते हैं। अब सेकंड अर्थ देखिए इसका, जा तन की छाया परे श्याम हरित दूत हो, यानी कि जिसके तन की छाया पड़ने से श्याम यानी कि श्री कृष्ण हरित द्युति हो, यानी कि हरे या हरी क्रांति वाले हो जाते हैं। अर्थात श्री कृष्ण का जो रंग है वो कैसा है, सांवला, और राधा जी का रंग है वो कैसा है, गोरा। तो जब गोरा रंग सांवले रंग से मिलता है तो कैसा रंग हो जाता है, वो हरा रंग हो जाता है। यानी कि सुनहरा रंग जब काले रंग में मिलता है या सांवले रंग में मिलता है तो उसका जो रंग है वो कैसा हो जाता है, हरित रंग वाला, यानी कि हरे रंग वाला हो जाता है। कि जी राधा की छाया पड़ते ही जो श्री कृष्ण है वो कैसे हो जाते हैं, हरी क्रांति वाले हो जाते हैं। अब एक जो है अर्थ इसका तीसरा अर्थ लीजिए, जा तन की छाई परे श्याम हरित द्युति, यानी कि जिसके तन की छाया पड़ने से ही श्री कृष्ण जो है इतने प्रसन्न हो जाते हैं। तो अगर हम राधा की इतनी आराधना करेंगे तो राधा की आराधना से प्रसन्न होकर श्री कृष्ण भी स्वयं प्रसन्न हो जाएँगे और हमारे जितने भी सांसारिक कष्ट है वो सारे दूर कर देंगे। अर्थात हमारे जो जितने भी सुख है सुख दुख सारे जो है दुख हमारे सुख में परिवर्तन हो जाएँगे और जो है हमें पुण्य प्राप्त होगा। देखिए, इस लाइन का अर्थ जो है यहाँ पर तीन अर्थों में दिया हुआ है, यानी कि अलग अलग तरीके से हम इसका अर्थ कर सकते हैं कि जाई तन की छाई परे एक अर्थ लिया है कि जिसके तन की छाया पड़ने से ही श्री कृष्ण जो है प्रसन्न हो जाते हैं। सेकंड अर्थ है कि जिसकी तन की छाया पड़ने से ही जो है श्री कृष्ण हरित क्रांति वाले हो जाते हैं। तीसरा अर्थ है कि जिसकी तन की छाया पड़ने से या प्रतिबिंब पड़ने से ही जो श्री कृष्ण इतने प्रसन्न हो जाते हैं तो हम तो राधा जी की क्या कर रहे हैं, उपासना कर रहे हैं, प्रार्थना कर रहे हैं तो श्री कृष्ण जो है वो प्रसन्न होकर हमारी भी भवबाधा को दूर कर देंगे, अर्थात हमारे भी दुखों को वो किसमें परिवर्तित कर देंगे, सुखों में परिवर्तित कर देंगे। वे राधा नागरी कष्टों को दूर करे, जिसका ध्यान करने मात्र से ही समस्त जो दुख है वो सुख में परिवर्तित हो जाते हैं। प्रस्तुत दोहे के अंदर कवि ने ब्रज सरल भाषा का प्रयोग किया, सरल ब्रज भाषा का प्रयोग किया है, दोहा छंद है। प्रस्तुत दोहे में श्लेष व रूपक अलंकार का प्रयोग हुआ है। नेक्स्ट देखिए दोहा, सेकंड दोहा है, तो पर वारो उर्वशी सुने राधिके सुजान, तू मोहन के उर्वशी हवे उर्वशी समान। बारो बारो का अर्थ होता है न्योछावर करना। उर्वशी, उर्वशी यहाँ पर शब्द थ्री टाइम आ रहा है तो इसका अलग अलग अर्थ है। उर्वशी यानी कि आभूषण भी होता है, उर्वशी जो है अप्सरा भी है। सुजान का अर्थ होता है चतुर। मोहन श्री कृष्ण के लिए आया है। प्रस्तुत दो, दोहे में एक गोपी राधा जी की शोभा को देखकर उसे स्वर्ग की अप्सराओं से भी श्रेष्ठ बताती है। प्रस्तुत दोहे में राधा जी का सौंदर्य और श्री कृष्ण पर उनका प्रभाव का वर्णन किया है। अर्थ देखिए, तो पर वारो उर्वशी सुने राधिका सुजान।
गोपी अपनी सखी से राधा जी की ओर संकेत करती हुई कहती है कि हे चतुर राधिका, मैं तुम्हारे ऊपर स्वर्ग की अप्सरा उर्वशी को भी न्योछावर करती हूँ। अर्थात आपका सौंदर्य इतना है कि आपको देखकर मैं स्वर्ग की अप्सराओं को भी न्योछावर कर सकती हूँ। तू मोहन के उर्वशी हवे उर्वशी समान, कि तू मोहन के उर्वशी, और यहाँ पर जो उर्वशी है वो उर और बसी दो अलग अलग दिया हुआ, उर यानी कि हृदय, बसी यानी कि बसना, और हवे उर्वशी समान यानी कि उर्वशी यानी कि आभूषण के समान। तो अर्थ देखिए, तो गोपी कहती है कि मैं तुम्हारे ऊपर जो है स्वर्ग की अप्सराओं को भी न्योछावर कर सकती हूँ, तुम तो उर्वशी आभूषण के समान श्री कृष्ण के हृदय में बस गई हो। अर्थात जो है तुम्हारी शोभा है वो अनुपम है, इस कारण तुम श्री कृष्ण की अत्यधिक प्रिय बन गई हो। उर्वशी, यहाँ पे उर्वशी जो है शब्द उसका अलग-अलग अर्थ लिया हुआ है कि एक तो अप्सरा के रूप में और एक है हृदय में बसने के रूप में, कि तुम तो क्या है तुम्हारी सौंदर्य के ऊपर मैं जो है स्वर्ग की अप्सराओं को भी न्योछावर कर सकती हूँ। तुम जो है तुम्हारी शोभा या सौंदर्य इतना अतुलनीय है कि तुम श्री कृष्ण के हृदय में आभूषण के समान बस गई हो। प्रस्तुत दोहे में सरल ब्रज भाषा का प्रयोग किया गया है, दोहा छंद है तथा उर्वशी शब्द में यमक अलंकार का प्रयोग किया गया है। प्रथम उर्वशी का अर्थ उर्वशी अर्थात अप्सरा और दूसरे उर्वशी का अर्थ है हृदय में बसी हुई। नेक्स्ट दोहा देखिए। बंधु भय का दीन के को त्यारो रघुराई, टूटे टूटे फिरत हो झूठे बिरद कहाए। तारो तारो का अर्थ होता है उद्धार किया, को यानी कि किसका, रघुराई यहाँ पे ईश्वर के लिए आया है, टूटे टूटे यानी कि प्रसन्नता, झूठे यानी कि झूठ, बिरद यानी कि यश। प्रस्तुत दोहे में एक भक्त ईश्वर से प्रसन्न प्रसन्न करते हुए कहता है कि बंधु भये का दीन के को तारो रघुआई, कि एक जो है भक्त ईश्वर से प्रश्न करता है कि बंधु भये का दीन की, कि आप किस दीन बंधु के सहायक हुए हो, को तारो रघुवाई कि आपने किसका उद्धार किया है। टूटे टूटे फिरत हो झूठे बिरत खाई, यानी कि झूठी प्रशंसा लिए हुए प्रसन्नता के साथ इधर उधर फिर रहे हो। एक भक्त ईश्वर से सवाल करते हुए कहता है कि आपने किस दीनों का उद्धार किया, आपको लोग दीन बंधु कहते हैं, लेकिन आपने किस जो है उसका उद्धार किया है, किस दीन का उद्धार किया है, आपने किसको इस संसार से मुक्ति दिलाई है, किनके कष्टों का आपने दूर किया है, आप तो झूठी प्रशंसा लिए हुए इधर उधर फिर रहे हो। अर्थात वह भक्त कहता है कि जिन्हों जिसका आपने उद्धार किया है वह वास्तव में दुखी थे ही नहीं, दीन दुखी थे ही नहीं। वास्तविकता में जो दीन दुखी है वो तो मैं हूँ, और जब तक आप मेरा उद्धार नहीं करोगे, जब तक आप की जो ये यश प्राप्त कर रखा है वो आपका मिथ्या ही रहेगा। और जब आप मुझे मेरी जितने भी कष्ट है वो दूर कर दोगे तभी आपको ये यश की प्राप्ति हो सकती है। आप झूठा ही यश लिए हुए इधर उधर फिर रहे हो, दु-, मैं दुखी हूँ और मुझे तारो, तभी आप जो है दीनबंधु कहलाओगे। प्रस्तुत दोहे में सरल ब्रज भाषा का प्रयोग किया गया है, दोहा छंद है तथा पुनरुक्ति अलंकार का प्रयोग हुआ है। यहाँ होते हैं वन टू थर्ड दोहे कंप्लीट। नेक्स्ट दोहा वो हम कल की क्लास में रीड करेंगे।